नमस्ते people, this Siddharth and welcome to my YouTube channel. दोस्तों, किसी भी फॉरेन कंट्री में जाने से पहले आपको चाहिए होती है वहाँ की करेंसी, क्योंकि करेंसी के बिना आप कुछ भी नहीं कर सकते उस कंट्री में। सो, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप ऑनलाइन या ऑफलाइन CurrencyExchange करवा सकते हैं इंडिया में। इस वीडियो को मैं स्ट्रेट फॉरवर्ड रखने वाला हूँ, सीधे सीधे बात करूंगा और अगर इसके बाद भी आपको चीज़ समझ में नहीं आती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में पूछें। सबसे पहले बात करते हैं कैसे आप घर बैठे अपनी CurrencyExchange करवा सकते हैं और वो करेंसी आपको घर पर डिलीवर भी हो जाएगी। अगर आप किसी छोटे शहर में रहते हैं जहाँ पे कोई सुविधा नहीं है एक्सचेंज करवाने के लिए, तो ये चीज़ आपके बहुत काम में आ सकती है। इस वेबसाइट का नाम है bookmyforex dot com और इसका कोई भी प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, बट ये सबसे अच्छी वेबसाइट्स में से एक है, तो मैं आपको इस वीडियो के थ्रू बता रहा हूँ। जैसे कि आप यहाँ पे जाके अपनी सिटी सिलेक्ट कर सकते हैं, आपको कितना अमाउंट चाहिए वो सिलेक्ट कर सकते हैं। मोस्टली लोगों को लेना पसंद है यूएस डॉलर, तो आप यहाँ पे यूएस डॉलर का रेट भी देख सकते हैं और ये अमाउंट आपके घर पे डिलीवर हो जाएगा। सबसे अच्छी बात यहाँ पे ये है कि आप इनसे करेंसी बाय भी कर सकते हैं और अगर आपके पास कोई एक्स्ट्रा करेंसी है जिसको आप बेचना चाहते हैं तो आप उनको सेल भी कर सकते हैं। इस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप इसको यूज़ कर सकते हैं इंडिया में कहीं से भी। अब मान लीजिए आपको ऑनलाइन एक्सचेंज नहीं करवाना है, आपको सीधे सीधे शॉप में जाना है और अपना एक्सचेंज हाथों हाथ करवा के लेके आना है, तो इसके लिए आपके शहर में मोस्ट प्रोबेबली आपको आराम से शॉप मिल जाएगी। मैं यहाँ पे खुद का एग्जांपल देता हूँ। मैंने थाईलैंड जाने के लिए हाल ही में एक दो महीने पहले एक्सचेंज करवाया था इंदौर से। आप फोटो देख सकते हैं मेरी रिसिप्ट की, साथ में उस शॉप की भी। तो जो लोग इंदौर से देख रहे हैं वो उस जगह पर जाके एक्सचेंज करवा सकते हैं। अच्छा रेट था, थोड़ा सा मतलब थोड़े सर्विस चार्ज देना पड़ता है, बट वो बहुत ज़्यादा नहीं था, तो एक अच्छे रेट में मुझे अच्छा अमाउंट मिल गया जो कि फ़ायदेमंद था मेरे लिए। इसके अलावा आप बैंक में जा सकते हैं, वहाँ से एक्सचेंज करवा सकते हैं, बट बैंक में जाने से क्या होता है, आपको वहाँ पर जाकर अकाउंट खुलवाना पड़ेगा अगर आपका अकाउंट नहीं है तो। इसके अलावा आपको मार्केट में थॉमस कुक मिल जाएगा या और भी कोई सारी CurrencyExchange की शॉप मिल जाएगी जहाँ पे आपको आराम से CurrencyExchange हो जाएगी विद इन दस से पंद्रह मिनट के बीच में। एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, इन जगहों पे या किसी भी बैंक में CurrencyExchange करवाने के लिए आपके पास पासपोर्ट, पैन कार्ड और आधार कार्ड और ड्राइविंग लाइसेंस की कॉपी होना चाहिए। अगेन, इन जगहों से सिर्फ आप CurrencyExchange नहीं करवा सकते हैं। अगर आपके घर में मान लीजिए आप यूएस गए थे, आपके पास सौ, दो सौ, तीन सौ डॉलर बाकी हैं, कितने भी डॉलर्स आपको एक्सचेंज करवाने हैं, यूरोज़ एक्सचेंज करवाने हैं, कोई भी CurrencyExchange करवानी है, आप यहाँ पे जाके एक्सचेंज भी करवा सकते हैं। किसी भी जगह पे CurrencyExchange करवाने के लिए आपको ध्यान रखना है रेट का। अगर आप किसी भी एयरपोर्ट में जाके CurrencyExchange करवाएंगे तो आपको अच्छा खासा फटका पड़ेगा। एयरपोर्ट पे मैं एक्सचेंज कराने की सलाह तभी दूंगा जब आपको घर पे टाइम नहीं मिला हो या किसी भी टाइप की मजबूरी हो। तो अगर आपके पास टाइम है, आपको अच्छा रेट चाहिए, तो आपको एयरपोर्ट पे एक्सचेंज नहीं करवाना है अनलेस इट्स नेसेसरी. घर से या घर के आजू बाजू किसी भी शॉप से एक्सचेंज करवा के ले जाइए, आपको अच्छा रेट पड़ेगा। फॉर एग्जांपल, आज के रेट के हिसाब से अगर आपको चाहिए तीन सौ यूएस डॉलर तो आपको इंडियन रुपीस में उसके लिए पे करना पड़ेगा twenty one thousand four hundred thirty eight rupees. यही अगर आप किसी भी एयरपोर्ट पे जाएंगे और एक्सचेंज करवाएंगे तो मान लीजिए आपको इक्कीस हज़ार की जगह तेईस हज़ार, चौबीस हज़ार तक देने पड़ सकते हैं।
इसके अलावा हमेशा करेंसी उस जगह से एक्सचेंज करवाइए जो ऑथेंटिक हो, जहाँ पे आपको अच्छे से रेट मिले, अच्छे नोट मिले। क्योंकि आप किसी भी शेडी जगह पे गए, शेडी कहने से मतलब किसी भी छोटी मोटी जगह पे गए तो आपको फेक नोट नोट मिल सकते हैं, कटे फटे नोट मिल सकते हैं जो कि शायद आपके बाद में काम नहीं आए। तो आपको अच्छी जगह पे जाना है, गूगल कर लीजिए, आपकी सिटी में बहुत सारी जगह होंगी जो कि ऑथराइज्ड होंगी आरबीआई के द्वारा। इंडिया में CurrencyExchange करवाना बहुत ही आसान है, ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो, आपको किसी भी बात का टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास डॉक्यूमेंट है तो आपका काम 10 से 15 मिनट के बीच में हो सकता है। दोस्तों इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो काम का लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।